नमस्कार दोस्तों, मैं हूं पंडित द्रोणाचार्य शास्त्री और आप सुन रहे हैं ऑनलाइन एस्ट्रोलॉजी क्लास। तो दोस्तों, हिंदू धर्मांतर्गत जानने योग्य दिन, त्योहार, व्रत, पूजा पाठ, धर्म संस्कार और इनके वैज्ञानिक रहस्यात्मक विचारों को सुनने के लिए सदा देखते रहिए धर्म संदेश। और हमारे द्वारा अपडेट किया गया ज्ञानवर्धक वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए अभी सब्सक्राइब करें और घंटे वाला जो आइकन है उसको जरूर दबाएं। क्लास दोस्तों, आज हम जानेंगे कि महिलाओं में होने वाली दर्द भरा मासिक धर्म का क्या कारण है और इसको किस प्रकार दर्द होने से हम रोक सकते हैं, ऐसे क्या खाए पिए जिससे दर्द होना बंद हो जाए। दोस्तों, पीरियड यानी मासिक धर्म महिलाओं के लिए कष्टकारी होते हुए भी यह स्त्री होने के फलस्वरूप संतान उत्पादन आदि विशेष कार्य संपादन हेतु भगवान ने इन्हें इनके शारीरिक विकारों को निकालने के लिए विशेष तौर पर पीरियड होने के लिए प्रेरित किया गया, क्योंकि इसके बगैर स्त्रियां भगवान के इस सृष्टि उत्पादन रूपी महान कार्य में सहभागी नहीं हो सकती थी। मासिक धर्म होने के पीछे पौराणिक मान्यता है कि किसी ऋषि के द्वारा प्रदत्त श्राप से मुक्त होने के फलस्वरूप इंद्र ने अपने श्राप को चार अलग अलग भागों में विभक्त किया, जिसमें से एक स्त्रियों का मासिक धर्म भी माना गया है। पर चूंकि यह शारीरिक प्रक्रिया है, अतः विज्ञान के दृष्टिकोण को भी जानना बेहद जरूरी है। डॉक्टरों का कहना है कि महिलाओं के शरीर में बनने वाला प्रोस्टाग्लैंडिन नामक रसायन ही मुख्यतः मासिक धर्म में बनने वाली समस्या का मुख्य कारण है। सिंपल भाषा में कहे तो प्रोस्टाग्लैंडिन ही गर्भाशय की मांसपेशियों में संकुचन को बढ़ाता है। फलस्वरूप जिन महिलाओं में यह प्रोस्टाग्लैंडिन का मात्रा अधिक होता है उनको अधिक दर्द, और जिनमें कम होता है उनको दर्द भी बहुत कम होता है। यानी कि पीरियड्स के समय में वाकवाकी का होना, उल्टी का आना, कमर में दर्द का होना या अन्य तकलीफ का मुख्य कारण प्रोस्टाग्लैंडिन ही है। वैसे इस समय में मध्यम दर्द का होना अच्छा होता है। दर्द रहित मासिक धर्म और अधिक दर्दयुक्त मासिक धर्म दोनों ही चिंता का विषय है। वैसे यदि थोड़ा बहुत ही दर्द हो तो इसके लिए सहन शक्ति से बड़ा और कोई दवाई नहीं हो सकता, क्योंकि पीरियड्स के वक्त शरीर में स्थित टॉक्सिन और विजातीय पदार्थ ब्लड के साथ बाहर निकलता है, अतः इसको निकलने देनी चाहिए। दर्द निवारक दवाइयां यहाँ आपके लिए बेहद हानिकारक हो सकता है। इस परिस्थितियों में किसी भी प्रकार का एलोपैथिक दवाई को खाना आपके लिए खतरों से कोई कम नहीं है। आप अधिक दर्द होने पर गर्म पट्टी या पानी, हटवेग आदि से पेट के निचले हिस्से में सावधानी से सिकाई कर सकते हैं और दिखाए गए यह जो योग आसन है इनको आप बेहद सावधानी के साथ ऋतुस्राव से कुछ दिन पहले से ही प्रारंभ करके पीरियड से 5-6 दिन बाद तक आप इस योगासन को कर सकते हैं। यह योगासन विशेष करके इसी पीरियड में होने वाली जो समस्याएं हैं, जो तकलीफ है, उससे निजात दिलाने के लिए बेहद कारगर माना गया है। पर फिर भी यदि आपको असहनीय दर्द होता हो, आप इस प्रकार के आयुर्वेदिक दवाई को खा करके आपके शरीर में इस प्रकार के जो असहनीय जो दर्द है उसे कुछ कम कर सकते हैं। क्योंकि यह आयुर्वेदिक दवाई है इसीलिए यह आपको साइड इफेक्ट नहीं करेगा और आपको किसी प्रकार का कोई हानि नहीं कर सकता। आपको मैं यह जो दवाई बताने जा रहा हूँ यह आपके घर में, अड़ोस पड़ोस में, दुकानों में भी मिल ही जाता है। इनको जाकर के आपने कलेक्शन करना है और करके अपने हाथों से ही इसको बना करके प्रतिदिवस आप इसको प्रयोग कर सकते हो। जैसे मूली के बीज, गाजर के बीज, मेथी का दाना, इन तीनों को बरोबर मिला करके पाउडर को बनाना है और सुबह शाम 3 मासा के मात्रा में गर्म पानी के साथ खाना है। तो 4-5 दिनों में ही बंधा हुआ मासिक धर्म खुल जाएगा। कभी-कभी मासिक धर्म के बंदा होने के फलस्वरूप भी आपको पेट में दर्द होता है। जिन महिलाओं में मासिक धर्म बंद हुआ हो, जिन छोटी छोटी लड़कियों में मासिक धर्म खुल के नहीं आता या बंद हो जाता हो, ऐसे परिस्थितियों में उनके लिए यह जो मैंने अभी बताया हुआ जो दवाई है बेहद कारगर है। दूसरा मैं आपको बता रहा हूं, काफल नाम का कोई एक पेड़ है, उसका छाल, केसर और काली तिल और अत्यंत पुराना अगर गुड़ मिल जाए तो बेहद अच्छा होगा। इन सभी को एकत्रित करके रखे, थोड़ा सा कुट पीस के, फिर काली तिल के थोड़ा सा काढ़ा बनाना है। आधा गिलास काढ़ा में काफल के छाल, केसर थोड़ा सा और काली तिल कुटा हुआ और गुड़, ये जो मिक्स करके जो आपने रखे थे, 1 चम्मच इन तीनों को मिक्स करके 1 चम्मच थोड़ा सा बनाना। उसके बाद आपने पीरियड का जो दर्द है अगर ज़्यादा होता हो तो यह आप पीरियड आने से 3 दिन 4 दिन पहले से ही खाना शुरू करें तो पीरियड के वक्त आपको ज़्यादा दर्द नहीं होगी। यदि पीरियड के टाइम में अधिक रक्तस्राव होता हो, लोहा को गर्म करके दूध में 7 बार डुबाए और इसे पी लेनी चाहिए। 7 बार जो आप दूध में डुबाएंगे तो यह ध्यान देना है कि यह जो लोहा है अच्छी तरह से लाल हो जल करके, फिर वो लाल लाल जो लोहा है दूध में उसी तरह से आपने इसको डुबो के रखना है और 7 बार डुबोने के बाद 7 दिन तक आपने इसको पीना है। यह भी वही पीरियड से 3 दिन पहले और पीरियड के वक्त का यह जो समय होगा, इस समय आपने इस उपाय को करना है। दोस्तों, अब मैं जो उपाय बताने जा रहा हूँ इसे ध्यान से सुने और वैसा ही करे जैसे मैं बताऊं। यह तरीका रक्त स्राव में अत्यधिक दर्द का जो है रामबाण नुस्खा है। इसे ध्यान से सुने, नोट करें और इसको अवश्य करें, क्योंकि यह एक ऐसा उपाय है जो वाकई में बेहद कारगर है। आपने करना क्या है कि ऋतुकाल यानी कि पीरियड्स के समय से 4 दिन पहले से ही अगस्ती नाम का एक फूल होता है, आप गूगल से इसको सर्च करें, आपके अड़ोस पड़ोस में भी ये लगा हुआ मिल सकता है। उस अगस्ती फूल का जो जड़ है उसको उखाड़ना है और उसके छाल को निकाल करके आधा तोला छाल को ले लेना। फिर दोस्तों काली मिर्च का 10 दाना, इसको लेकर के कपड़ छान चूर्ण कर ले और उसमें कंटकारी कैसे भी हो, कंटकारी बाजार से आपको मिल जाएगी। कंटकारी का ऊपर का जो कोपिला होता है, जो गुदा होता है, सबसे ऊपर का फूल से जहां लगे और जहां से दाना लगने वाला हो वहां का जो कोपिला है उसको एक कोपिला लेकर के इनको कपड़ छान चूर्ण करो और इसको इन सबको मिला करके कुटपीस करके चूर्ण बनाए और इसका चने के दाने के बरोबर गोली बना करके रखे। दोस्तों इसे ऋतुकाल से 3 दिन पहले से ही सुबह, दोपहर और शाम को खाने से आपका किसी भी प्रकार का ऋतु स्राव के बाद उत्पन्न होने वाला जो दर्द है, कितना ही भयानक सा भयानक जो दर्द है, बिल्कुल पल भर में आपका ठीक हो जाएगा। यह दवाई ऋतुस्राव के दर्द ही क्यों, ऋतुस्राव से संबंधित जितने भी जो समस्याएं हैं, संतान उत्पादन होने में जो समस्या होगा, यह सभी पीरियड्स के अनियमित परिस्थितियों के ही वजह से होता है। यह दवाई ऐसे वक्त में आपके लिए बेहद कारगर होगा, बेहद अच्छा रहेगा। इसका खाने का नियम यही है कि यह जो चने के बरोबर का जो दवाई है, आपने 6 दिन पहले से ही इसको खाना शुरू करना और 5 दिन बाद तक, ऋतु काल से 6 दिन पहले से शुरू करिए और ऋतुकाल के 5 दिन बाद तक आपने इसको खाते रहना है। और इतना जरूर ध्यान दे कि जब ऋतुस्राव हो उससे 2 या 3 दिन पहले से ही आपने एक टब मार्केट से लाना, यदि आपके घर में हो तो भी चलेगा। टब में डालिए गर्म पानी और उसके ऊपर आप बैठ जाइए, तकरीबन भी 1 घंटे तक बैठना। यदि आपका बहुत ज़्यादा दर्द होता हो, ज़्यादा ब्लड बहता हो, तो ऐसे में टब में रखिए, डालिए गर्म पानी, गर्म पानी डाल करके टब के अंदर पूरा पलाटी कस के आप बैठ जाइए। 1 घंटे तक आप वहां पर बैठे रहिए। आपका वो टब में पानी आपके नाभि तक वो पानी आ जानी चाहिए। ऐसा करके यदि 3 दिन पहले से ऋतु के बीच में भी और ऋतु के 2 या 3 दिन बाद यदि आप करेंगे तो 1, 2 या 3 महीने का जो ऋतु है उसमें थोड़े थोड़े दर्द होगा, उसके बाद आपका पूरी तरह से दर्द होना बंद हो जाएगा। दोस्तों, यह सबसे बेहतरीन, कारगर और आजमाया हुआ उपाय है, इसको करें। आप जो माताएं हैं, जो बहनें हैं, वो इसको करके अपने ऋतुस्राव से संबंधित जो समस्याएं हैं उससे आप निजात पाइए। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। आने वाले समय में फिर किसी और टॉपिक के ऊपर चर्चा करने के लिए आपके सन्मुख उपस्थित होऊंगा। जय श्री राम।